तिमाही के नतीजे आ चुके हैं। कंपनी के मुनाफे और आय दोनों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। कंपनी का मुनाफा दो सौ बासठ करोड़ से बढ़कर के दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए हो गया है। वहीं आय की बात करें तो ये सत्रह सौ छप्पन करोड़ रुपए से बढ़कर अब अठारह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए हो चुकी है। एबिटा मार्जिन अठारह पॉइंट छह परसेंट से घटकर अठारह पॉइंट चार परसेंट हो गई है।